21.5.1 प्रतिसपर्धा और रोजगार की अनिश्चित्ता वैश्वी करान और प्रतिसपर्धा के दबाओं ने श्रमिको के जीवन को व्यापक रूप से प्रभावित किया है बढ़ति प्रतिसपर्धा के कारण अधिकांश नियोकता इन दिनों श्रमिको को रोजगार देने में लचीलापन पसंद करते हैं इसका अर्थ है कि श्रमिको का रोजगार अब सुनिश्चित नहीं है अमेरिका और यूरोप में वस्त्रुद्योग की बड़ी बहुराष्टे कमपनिया भारतिय निर्यातकों को वस्तु की आपूर्ती के लिए ओर्डर देती है विश्वयापी नेटवर्क से युक्त बड़ी बहुराष्टे कमपनिया लाब को अधिक्तम करने के लिए सबसे सस्ती वस्तुएं खोशती हैं इन बड़े ओर्डरों को प्राप्त करने के लिए भारति वस्त्र निर्यातक अपनी लागत कम करने की कड़ी कोशिस करते हैं चुकि कच्चे माल पर लागत में कटोती नहीं कि जा सकती इसलिए नियोकता श्रम लागत में कटोती करने की कोशिस करते हैं जहाँ पहले कारखाने श्रमिकों को स्थाई आधार पर रोजगार देते थे, वहीं अब अस्थाई रोजगार देते हैं। 35 वर्षी शुशीला ने वस्त्र निर्या तक उद्योग में एक श्रमिक के रूप में कई वर्ष कारे किया। जब वह एक स्थाईश रमिक के रूप में नियूक्त थी, तो स्वास्थ भीमा, भविश्यनिधी एवं अत्रिक्त समय में कारे करने के लिए दुगनी मजदूरी की हगदार थी। जब 1990 के दशक के अंतिम वर्षों में सुशीला की फैक्टरी बंध हो गई, तो 6 माह तक रोजगार तलाशने के बाद अंतता उसे अपने घर से 30 किलोमीटर दूर एक रोजगार मिला। कई वर्षों तक इस फैक्टरी में काम करने के बावजूद वह एक अस्थाईश रमिक हैं और पहले की तुलना में आधे से भी कम कमा पाती हैं। इसलिए वे कम वेतन भी देती हैं। 21.5.2 पर्यावरण पर प्रभाव। वैश्वी करन की कुछ दशकों के इस परिगटना से कई शेत्रों में भले ही लाव हुआ हो, लेकिन इसने नई चिंताएं भी पैदा कियें। तेजगती की इस व्रिद्धी से उभुकता वाद तो बढ़ा है, लेकिन पर्यावरण के लिहाद से सवाल भी खड़े हुए हैं। विश्वस्वास्त संगठन के अध्यन के मुताबिक दिल्ली दुनिया के प्रदूशित शेहरों में से एक है, उसने अपने अध्यन में पाया कि दिल्ली की हवा में PM 2.5 नामक कड का इस्थर 122 माइक्रोग्राम प्रती घन मीटर हैं। इसका समान इस्थर 10 माइक्रोग्राम प्रती घन मीटर से अधिक नहीं होना चाहिए। से बढ़त हुई है, उनमें से एक वाहनों का बाजार है। मारूती उद्योग द्वारा भारत में उद्योग शुरू करने के बाद 1988 तक कुल उत्पादन सिर्फ 1,788,000 नग ही था, एक दशक बाद 1999 में उत्पादन बढ़कर 5,33,000 नग हो गया था। 2000 के बाद शुरुवाती सालों में आटो मुबाइल उद्योगों में विदेशी निवेश की अनुमती दी गई। वर्ष 2004 में सिर्फ कारों का उत्पादन करीब करीब फिर से दो गुना हो गया। तब से लेकर उत्पादन ने उची छलांग लगाना शुरू कर दिया। एक आखड़े के मुताबिक अकेले दिल्ली में ही प्रति दिन 1400 के हिसाब से वाहन बढ़ रहे हैं। उत्पादन और वृद्धी के लिहाज से देखें तो ये आकड़े सुखत लग रहे हैं। परंतु जीवनिस्तर पर होने वाले इनके असर को देखें तो तस्वेर दुखत लगती है। क्योंकि वाहनों के लिए सडक चाहिए और सडक के लिए जमीन। शेहर सडकों के जाल वा क्रांकिट के जंगल में तबदील होते जा रहे हैं। पेड़ कट रहे हैं। जमीन से वर्षा जल को अवशोशित करने की छमता कमजोर होने से जल संकट गहराता जा रहा है। इसका प्रभाव सभी पर पढ़ रहा है। 21.6 न्याय संगत वैश्वी करन की ओर। इस अध्याय में हमने वैश्वी करन की वर्तमान अवस्था का अध्यन किया। वैश्वी करन विभिन्य देशों के बीच तेवर एकी करन की प्रक्रिया है। यहां अधिकतर विदेशी निवेश और विदेशी वैपार के द्वारा संभव हो रहा है। साथ ही व्यापार और निवेश के उदारी करण ने व्यापार और निवेश और विदेश को को हटा कर वैश्वी करण को सुगम बनाया है। जिसका असर व्यापक रूप से सभी पर पड़ा है। चुकि वैश्वी करण अब एक सच्चाई है तो वैश्वी करण को अधिक न्याय संगत कैसे बनाया जा सकता है। न्याय संगत वैश्वी करण सभी के लिए अवसर प्रदान करेगा और यह सुनिश्चित भी करेगा कि वैश्वी करण के लाभों में सबकी बहतर हिस्सेदारी हो। विकास टिकाऊ और उसमें बराबरी हो यह तभी संभव है जब इस प्रक्रिया में सरकार, जन संगतन और आम लोगों की सक्रिय भूमिका हो।